हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपके लिए एक न्यू राखी की डिजाइन लेकर आई हूँ जिसमें हम डाइमेंड पेंडेंट का यूज करेंगे जो की दो लाइन्स में होगी इससे पहले अगर आपने मेरे वीडियोस को भी तक नहीं देखा है तो सबसे पहले मेरे इस चैनल को जल्दी से सस्क्राइब कर दीजिए जिससे आपके पास इसी थरह के न्यू न्यू इनोवेटिव आइडियाज आते रहें तो आज मैं आपको ये राखी बनाना बताऊंगी जैसे कि आपको दिख रही है जिसमें हमने डायमेंड पेंडेंट का यूज किया है बहुती सिंपल है और बहुती इजी है आप घर पे बना सकते हैं सबसे पहले हमने एक मोती अपने थ्रेड में डाली है निडल की मदद से अब ये एक न्यू टेकनीक है जो कि मैंने बनाते वक्त यूज की है बहुत इफेक्टिव है जिसमें आप सबसे पहले पेंडेंट में इस तरीके से जब आप डालेंगे तो जो मोती है वो फस और हम शुरुआत जो है पेंडेंट से ही कर रहे हैं और कंप्लीशन भी पेंडेंट पे आकर ही होगा ओके तो आप बहुत ध्यान से इस वीडियो को देखिए बहुती इजी टकनीक है और बहुती इफेक्टिव है आप इजले इसको बना सकते हैं और आपकी राखी हमारी राखी में किस तरह से स्ट्रेंट आएगी यहां पर आपको ध्यान रखना है कि जो लास्ट जो मोती है यह एड़ क्रिस्ट्र जो मैं यह यापर यूज कर रही हूँ इसके बाद आपको डूरी लगानी है तो अगर आपके डूरी भी इसी तरह की स्ट्रॉंग वाली है तो आप इसमें से सुई की मदद से सिलते हुए इसको डोरी को यूज करें और अगर आप डोरी के जगा कोई और धागा यूज करना चाहते हैं तो इसको सिर्फ पुट अप करना है and then again जो red color का crystal मोती है इससे हम निकाल लेंगे यहाँ पर जो red crystal मोती है वो single है इसलिए हमने उसी में से निकाला है then अब second line हम बना रहे हैं अगर आप को कोई दूसरी डूरी यूज़ करनी है कोई थर्ड यूज़ करना है या मॉली कधा का यूज़ करना है तो यह सारी techniques मैं अपनी पिछली वीडियो में बता चुकी हूँ तो अगर आप पहली बार मेरा ये वीडियो देख रहे हैं तो जरूर मेरे पहले की वीडियो देखें इससे आपको help मिलेगी राकी बनाने में जब हमारी एक तरफ की दोनो लाइन्स बन गई है तो हमने क्रॉस करते हुए दूसरी तरफ धागे को लेकर आए हैं अगेन यहां पे हम ये दोनो लाइन्स सेम टू सेम अरेंजमेंट के साथ बनाएंगे आपको लाइन्स बनाएंगे यहां पे मैंने दो लाइन्स बनाई है अगर आप दो से जादा लाइन्स बनाना चाहते हैं तीन या चार तो यह जो डाइमेंड का जो पेंडेंट हमने बीच में होरिजोंटली रखा है इसको वर्टी कली रखें जिससे आप दो से जादा लाइन्स बना सकते हैं कर दो से जादा लाइन्स बना सकते हैं कर दो से जादा लाइन्स बना चारिए कर दो से जादा वर्मेंड कर दो से जादा कर दो दो से जादा झाल झाल लास्टली जैसा कि मैंने आपको कहा था कि हमने जहां से राकी बनाना शुरू किया था हम्मारा कंप्लीशन भी वहीं पर होगा तो जैसा कि यहां पर आपको दिख राएं कि यह जो रेड कलर का मोती है हमने यहां से शुरूवात की थी तो हमें अब अगेन उसी मोती से हम धागे को निकालेंगे and then not लगाएंगे जिससे कि हमारी जो राकी है थोड़ी स्ट्रॉंग हो जाएगी और secondly आपको ये करना है कि इस मोती पर और जहां पर आपने not लगाई है वहाँ पर थोड़ा सा फैविक कॉल या फैविक कुईक आप रख दे और फिर सूखने के लिए छोड़ दे इससे क्या होगा कि जो not है वो और मजबूत हो जाएगी और बिलकुल आपकी राकी एकदम ब्यूटिफूल और स्ट्रॉंग रहेगी जरूर से ये टेकनिक ट्राइ करके देखें और मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं कि आपको ये आइडिया कैसा लगा यहाँ फैविक कॉल का यूज करने से एक और ये फायदा है कि आपके अगर छोटे मोटे जो थ्रेट्स हैं अगर वो दिख रहे होंगे तो वो भी एक ही जगा आ जाएंगे और क्यूंकि ये नॉट नीचे की तरफ है तो उपर से बिलकुल भी दिखाई नहीं देगी तो इसी तरीके से आपके राकी हो गई है कमप्लेट और थैंक यू फोर वाचिंग मैं वीडियो प्रृप मैं वीडियो